एक मित्र ने पूचा है, प्रामानिक प्यास से साधना, साधना से रूपांतरन, यदि यही रूपांतरन घटने का मार्ग है, तो यह कैसी प्यास है, जो प्यास तो है ही, दुरूह भी है, आसानी से अपना द्वार भी नहीं खोलती, संघर्सों और चुनोतियों के बाद भी रूपांतरन घट जाएगा, इसकी भी संभावना छीन ही लगती है, इसलिए मानो मन कभी कभी विचलित हो जाता है, जिसे आप हमारे संकल्प की कमी कहते हैं, आपको सुनना एडिक्शन नहीं है, साधना पत पर चलने की आवश्यक्ता है, यदि परिक्शा लेते हैं तो अवश्य लें, साधना पत पर चलने वाला चुनोति स्विकार करता है, डरता नहीं, फिर भी प्रार्थना ये है कि प्रामानिक प्यास के विशे में चर्चा करते समय, कुछ और सरल्धंग से व्याख्या कर दें, संघर्सों और चुनोतियों के बाद रुपांतरन घठी जाएगा, इसकी संभावना तुम्हें छीर दिखाई देती है, लेकिन ऐसा नहीं है, जब तक संघर्सों और कठिनाईयों से तुम अपना तादात में बनाये रखोगे, तब तक रुपांतरन कठिन होगा, संघर्स, चुनोतियां, कठिनाईयां तुम्हारे एहंकार का भोजन है, वो उसमें रस लेता है, तुम उनसे अपने को जोड कर देखते हो, तुम्हें लगता है कि तुम्हारा जीवन किसी और चुनोती की तरह एक विथा है, तुम्हें हर कुने से विथा जागती हुई दि देखोगे, तो तुम्हें ये देखकर आशर्य होगा, तुम्हें सब में रस ले रहे हो, एक बार भी तुम इसे स्विकार करना नहीं चाहते, कि तुम अपनी कठिनाईयों में रस ले रहे होगे, लेकिन फिर थोड़ी देर सजग हो कर ठहरे रहोगे, तुम्हें बोध होग कि इस रस के माध्यम से तुम अपने आपको बना रहे हो, तुम्हारा प्रेम, तुम्हारे संबंद, तुम्हारे इसी भावदशा का विस्तार है, जिनसे तुम प्रेम करते हो, जिनसे तुम संबंदित हो, उनको कितनी बार तुम ये हवाले नहीं दे चुके हो, कि कितनी कठ तुम्हें अच्छा लगता है कि कठिनाईयां बनी रहें, तुम्हें अपने होने में ये बात सहायक के तोर पर जान पड़ती है, और कई बार जब तुम नहीं कहते हो, तब अपने मन में सोच रहे होते हो, कि देखें, जीवन कितना कष्ट प्रद है, कितना संघर्स पोन है, इसमें अगर जीना है, तो मुझे सारे संघर्स से गुजरना होगा, और इस लड़ाई से, इस युद्ध से निरंतर जूचते रहना होगा, तुम अपने आपको ऐसा अनुभव करके, अस्तित्यु के प्रवाह को तोड़ देते हो, जीने तुम कठिनाईयां और चुनोतियां कह रहे हो, जीने तुम संघर्स कह रहे हो, वो जीवन की एक भिन्न लै हो सकती है, वस्तुते वो जीवन की एक भिन्न लै ही है, जो तुमें किसी आयाम में सचेत कर रही है, वो तुमें तोडने के ल तब तुम्हें दिखाई देगा कि जो जीवन की सरलताएं परतीत होती हैं और जो जीवन की कठिनाईयां परतीत होती हैं तुम इन दोनों बातों से अलग हो। उन विपरिताओं का तनाव तुम्हारे जीवन को गति देता हैं जब तुम दोनों को इश्मन रखोगे जब तुम किसी एक द्रूव से अपना आइडेंटिफिकेशन नहीं करोगे जब तुम दोनों द्रूवों से अलग हो जाओगे केवल एक द्रूव से तादात में बना ल लेकिन अपने जीवन में फैली सकारात्मक्ता के प्रति तुम बोधपों नहीं हो ये तुमें सकारात्मक बनाने का मार्ख नहीं है सकारात्मक्ता और नकारात्मक्ता ये केवल एक प्रवा है तुमें इन दोनों के प्रतिजाग रोखोना है रहस इतना ही है कि जैसे ही तुम दोनों विप्रूई ध्रूओं के प्रति जागते हो तुमारे जीवन से अनावस्चक संघर्स और अनावस्चक कठिनाईयां विदा हो जाती है तुमारे जीवन में उतना ही तनाओं होता है जितना जीवन को संचालित करने के लिए आवस्चक होता है अभी जीवन संचालित कहां हो रहा है जीवन बह नहीं रहा है वो ठहरा हुआ है और अटक अटक कर चल रहा है वो चलता है और अटक जाता है वो प्रवाह जैसे अवरुद्ध हो गया है जैसे द्वार बंद पड़ा है तुम द्वार के नीचे से कहीं सरक कर गुजर रहे हो ऐसी इस्थिती जान पड़ती है इसलिए असंतुलन है उस असंतुलन को तुम्हें तोड़ना होगा जीवन के किसी भी परिस्थिती का मुल्यांकन करने से अपने आपको रोकना होगा तुम्हारी आदतें तुम्हें बात दिकरेंगी निर्णे देने के लिए कि यहां निकारक है तुम्हारी आदतें तुम्हें बात दिकरेंगी निर्णे देने के लिए कि यह नकरात्मक है, यह सकरात्मक है, यह संघर स्पून है, यह बुरा है, यह अच्छा है और तुम नकरात्मक और संगर्स पून और बुरा नहीं चाहते लेकिन जैसा च्छन तुमारे सामने है तुमें उसे जीना है तुमारे पास कोई उपाई भी नहीं है इसके सिवा जैसे कि मैं कहता हूँ कि पूरी तरह से अभी और यहीं हो जाए तुम नभी होना चाहो तो तुमारे पास उपाई भी क्या है तुम हो यहाँ पर तुमें केवल उसके प्रति जागना है एक जेन फकीर इसी बात पर अपने बुद्धत्य को अपलब्द हुए चोटी सी बात वो बहुत दिनों से अपने भीतर बोध कैसे घट सके इस प्रयास में रत थे उनके भीतर प्रामानिक प्यास जन्म ले चुकी थी चीजें इस प्रस्टता में दिखाई दे रही थी ब्रह्म तोट रहे थे फिर भी वास्तवी घटना नहीं घट रहे थी और इसी भावदसा में एक दिन वो बाजार से गुजर रहे थे रास्ते में कसाई की दुकान पढ़ती थी जब वो गुजर रहे थे उनको एक वारतालाब सुनाई दिया कि एक ग्राहक आकर उस कसाई से कहता है मुझे सबसे अच्छा वाला मांस का टुकड़ा दे दू वो कसाई कहता है मेरे दुकान में हर टुकड़ा सबसे अच्छा ही है वो कहता है कि नहीं जो इस समय सबसे अच्छा है कसाई कहता है मेरे यहां कोई खराब टुकड़ा नहीं है हर टुकड़ा अच्छा है और ऐसे साधारण से बातालाप से वो जेन फकीर बुद्धत्य को उपलब्द हो गए उन्हें अचानक दिखाई दिया कि जीवन में गुजरते हुए हर छण अपने आप में पूरा मुल्लिवान है कोई भी छण कोई भी घटना ऐसी नहीं है जो कम हत्पून है और कम मुल्लिवान है इसलिए चुनाव का कोई उपाय नहीं हर छण और हर घटना को उसी मुल्ल के साथ उसी सघन सजकता के साथ जीना है और तब रुपांतरण घटने लगता है प्रामाणिक प्यास को सरल ढंक से व्याख्याइत करने की जो बात उठाई है वो इतनी ही है कि व्याख्याइत करने या व्याख्याओं में जाने के जितनी चेश्टाएं हैं वो सब गिरा देनी है तुम्हें अपने जीवन को पूरे होस के साथ देखना है च्छन प्रत्छन प्रेम के च्छन घृणा के च्छन उदासी के च्छन नृत्य के च्छन ठहराव के च्छन बहाव के चन समस्त चन और तब तुम्हें हर च्छन के भीतर से रुपान्तरण की प्रक्रिया जाकती हुई दिखाई देगी ब्रहमों की एक जो धारा चली आ रही है वो टोटती हुई दिखाई देगी और तुमारे भीतर प्रामानिक प्यास जन्म लेगी उसने इसलिए अभीतक जन्म नहीं लिया है कि तुमने अपने जीवन को अभीतक ठहर कर देखा ही नहीं है तुम केवल दोड रहे हो कहां जाने के लिए दोड रहे हो ये तुमें भी नहीं पता बस दोड रहे हो हर कोई दोड रहा है जीवन में जो यधार्थ है जीवन में जो वास्तविक्ता है वो थोड़ी दे ठहर कर देखने से तुम्हें उपलब्द होने लगती है जो परिवर्तन सील है और जो अपरिवर्तन सील है दोनों तुम्हें दिखाई देने लगते हैं तुम्हें एक बार निरंतर परिवर्तित होते हुए घटना क्रमों को निरंतर परिवर्तन सील हो रही अपनी मनुदसाओं को देख पाते हो तुमारी हर भावना, हर इच्छा, हर घटना निरंतर परिवर्तन सील है और उसके पीछे तुमारे सुभाव का वो अपरिवर्तन सील ठहराव भी है जो तुम्हें तुम्हारे स्वरूप से जोडता है इसलिए और कुछ भी नहीं करना है प्रामानिक प्यास के लिए केवल अपने दिन प्रति दिन के जीवन को गहरी सजकता से देखना है